दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ आर्टिकल लेके टाइम्स ऑफ इंडिया से। और दोस्तों आज मैं इस आर्टिकल को करने वाला हूँ हिंदी में ट्रांसलेट। वो सिर्फ ट्रांसलेट ही नहीं करेंगे, यहाँ पर मैं आपको हर वर्ड की मीनिंग बताने वाला हूँ और यहाँ पर हम ग्रामर को भी डिस्कस करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों इस वीडियो को मैं शुरू करता हूँ और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को अच्छी तरह से देखें और हर word meaning को सीखने की कोशिश करें। तो सबसे पहले हम इसकी हेडलाइन देख लेते हैं। इसकी हेडलाइन क्या है? CBI lens on foreign medical graduates. CBI जो है वो जांच करती है फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स की, मतलब जो विदेशी मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं जिन्होंने मेडिकल की पढ़ाई की है। वर्किंग विदाउट क्लियरिंग टेस्ट, जो काम कर रहे हैं विदाउट क्लियरिंग टेस्ट मतलब बिना टेस्ट को पास किए, बिना क्लियर किए हुए। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। अब मैं इसको पढ़ना शुरू करता हूँ और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करके ना देखें, क्योंकि यहाँ पर कई ऐसे word meaning होंगे जो बिल्कुल नए होंगे आपके लिए और जो आपको सीखने का मौका मिलेगा, तो इसको आप बिल्कुल ध्यान से देखें। On a complaint filed by the health ministry, एक कंप्लेंट मतलब कंप्लेंट पर, शिकायत पर जो कि दर्ज की गई, फाइल की गई by the health ministry, health ministry के द्वारा। हेल्थ मिनिस्ट्री का मतलब होता है स्वास्थ्य मंत्रालय। The CBI has initiated, दोस्तों जब हैज़ और हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट होता है, तो इस चीज़ को आप नोट कर लें। सीबीआई हैज़ इनिशिएटेड, और इनिशिएट का मतलब होता है शुरू करना और ये इसकी थर्ड फॉर्म है। तो इस लाइन का मतलब हुआ the CBI has initiated, CBI ने शुरू कर दिया है। अब प्रोब, प्रोब मतलब जांच, एक जांच शुरू कर दी है। टू असर्टेन, दोस्तों असर्टेन एक वर्ब है जिसका मतलब होता है पता लगाना। टू असर्टेन मतलब पता लगाने के लिए। हाउ कैसे, डोजेंस मतलब दर्जनों, the dozens of foreign medical graduates मतलब दर्जनों, फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट्स मतलब हुआ जो विदेशी मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं uh, बाहर के। अलेजली कथित तौर पर गॉट देमसेल्फ रजिस्टर्ड, उन्होंने कथित तौर पर अपने आप को कैसे रजिस्टर करवाया, with the state medical council, state medical council से एसएमसी जिसको शॉर्ट में दिया है, और medical council of India MCI. आगे देखिए, विदाउट क्वालिफाइंग, बिना क्वालिफाई किए, the foreign medical graduate examination, जिसको शॉर्ट में यहाँ पर हम कह, कहते हैं एफएमजीई, तो इसे भी आप नोट कर सकते हैं, ये हमारे जनरल नॉलेज के लिए अच्छा है। तो इस टेस्ट का क्या नाम है, एफएमजीई। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ कि इस चीज़ की जांच की जा रही है कि उन्होंने बिना इस टेस्ट को क्वालिफाई किए अपने आप को कैसे रजिस्टर किया। और इस टेस्ट का नाम आप यहाँ देख ही चुके हैं, फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट एग्जामिनेशन, जिसे शॉर्ट में एफएमजीई कहते हैं। आगे देखिए, एटलीस्ट, एटलीस्ट मतलब कम से कम 73 सच कैंडिडेट्स, कम से कम 73 सच कैंडिडेट मतलब इस तरह के कैंडिडेट्स, उम्मीदवार, कैंडिडेट्स मतलब उम्मीदवार, who studied medical medicine in different countries, जिन्होंने मेडिसिन की पढ़ाई की इन डिफरेंट कंट्रीज मतलब अलग-अलग देशों में, are under the scanner, are under the scanner मतलब जांच के दायरे में है। सोर्सेज, सोर्सेज मतलब स्रोत, सैड कहा, एडिंग ये जोड़ते हुए, दैट की मैनी ऑफ दीज कैंडिडेट्स, इनमें से कई जो उम्मीदवार हैं, स्टडीड इन रशिया, वो उन्होंने रशिया में पढ़ाई की। स्टडी की सेकंड फॉर्म होती है स्टडीड, और ये पास्ट इंडेफिनिट का टेंस है तो यहाँ सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया। Candidate studied in Russia, Ukraine and China, Ukraine और चाइना में, बिटवीन 2011 एंड 2022, 2011 से 2022 के बीच में। चलिए दोस्तों आगे देखिए। An F I R under section of prevention of corruption, एक F I R section of prevention का मतलब था रोकथाम, प्रिवेंशन ऑफ करप्शन, करप्शन मतलब भ्रष्टाचार, prevention of corruption act apart from I P C section, I P C section के भी अलावा, pertaining to criminal conspiracy, criminal का मतलब आपराधिक षड्यंत्र, चीटिंग, चीटिंग मतलब धोखेबाज, धोखाधड़ी, एंड फोर्जरी, फोर्जरी का मतलब जालसाजी, हैज बीन रजिस्टर्ड, उसे रजिस्टर कर लिया गया है। आगे देखिए दोस्तों, as per existing regulation, existing होता है फिलहाल के, आ, मतलब अभी करंटली जो अभी हैं, as per existing regulations, regulation में नियम, एनी स्टूडेंट, कोई भी student who pursued medical from, who pursued medicine, जिसने मेडिसिन की पढ़ाई की है, फ्रॉम एन इंस्टीट्यूशन अब्रॉड, जिसने बाहर के किसी विदेशी इंस्टीट्यूशन से पढ़ाई की है, मस्ट क्वालिफाई। दोस्तों मस्ट का प्रयोग जब होता है जब वहाँ पर हम किसी तरह की कोई स्ट्रॉन्ग एडवाइस देते हैं, इसका मतलब ज़रूर ही होता है, मस्ट क्वालिफाई, उसे ज़रूर ही क्वालिफाई करनी है। क्वालिफाई आ स्क्रीनिंग टेस्ट, एक स्क्रीनिंग टेस्ट कॉल्ड, जिसे कहा जाता है the foreign medical graduate examination, जिसे क्या कहा जाता है, फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट एग्जामिनेशन, जिसे शॉर्ट में एफ एम जी ही कहते हैं। टू गेट अ प्रोविजनल, प्रोविजनल मतलब प्रोविजनल प्राप्त करने के लिए और परमानेंट रजिस्ट्रेशन या परमानेंट रजिस्ट्रेशन प्राप्त करने के लिए with the national medical commission, जिसे शॉर्ट में एन एम सी कहते हैं, और स्टेट मेडिकल काउंसिल या फिर स्टेट मेडिकल काउंसिल एस एम सी जिसे शॉर्ट में कहते हैं, एंड प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस के लिए medical in India, medicine India, India में मेडिसिन की प्रैक्टिस के लिए। चलिए दोस्तों आगे देखिए। In his complaint, in his complaint मतलब अपनी शिकायत में, टू सीबीआई, सीबीआई को, एन अंडर सेक्रेटरी, जो सचिव, सेक्रेटरी मतलब सचिव, एक अंडर सेक्रेटरी जो सचिव हैं, इन द हेल्थ मिनिस्ट्री में, हेल्थ मतलब स्वास्थ्य मंत्रालय में, साइटेड, दोस्तों ये इसका साइट का मतलब हवाला देना होता है और ये सेकंड फॉर्म है, साइटेड मतलब हवाला दिया, टू लेटर्स, दो पत्रों का, dated September 12, September 12 and October 17, received from the National Board of Examination, जो प्राप्त किया गया from National Board of Examination, जिसे एनबीई शॉर्ट में कहते हैं, इन्फॉर्मिंग, इन्फॉर्मिंग मतलब सूचित करते हुए, दैट की इट हैड आइडेंटिफाइड, उसने पाया था, इट हैड आइडेंटिफाइड मतलब पहचान की थी, 73 सच कैंडिडेट्स, इस तरह के 73 उम्मीदवारों की, हु हैड नॉट क्वालिफाइड, ये भी दोस्तों पास्ट परफेक्ट का टेंस है क्योंकि हैड के बाद थर्ड फॉर्म आ रही है, पास्ट परफेक्ट है। हु हैड नॉट क्वालिफाइड, जिन्होंने क्वालिफाई नहीं किया था, पास नहीं किया था, the screening test, screening test को as per NBE records, NBE records के अनुसार, बट लेकिन were likely to have obtained, लेकिन इस चीज़ की संभावना है, संभावित है, टू हैव ऑब्टेन्ड रजिस्ट्रेशन, मतलब ये चीज़ की ये संभावना है टू हैव ऑब्टेन की प्राप्त किया है registration with various S M Cs, लेकिन उन्होंने वेरियस मतलब अलग अलग प्रकार की एस एम सी से प्राप्त किया है इन द कंट्री, कंट्री में। द एन बी ई, जो एन बी ई है, ऑल्सो प्रोवाइडेड, उसने प्रदान किया the list of these 73 candidates, इन जो 73 कैंडिडेट्स उम्मीदवारों की उनकी लिस्ट भी प्रोवाइड की है, मतलब, आ, मतलब आ, प्रदान की है, प्रोवाइड मतलब होता है प्रदान करना। कैंडिडेट्स स्पेसिफाइंग, स्पेसिफाइंग मतलब उसको बताते हुए, द डिटेल्स मतलब इसका ब्यौरा ऑफ देयर रजिस्ट्रेशन, उनका registration with the S M Cs, with the S M मतलब एस एम सी के साथ। चलिए दोस्तों आगे देखिए, द रजिस्ट्रेशन स्टेटस, जो रजिस्ट्रेशन स्टेटस है हैज़ बीन वेरीफाइड, उसे सत्यापित किया गया है। वेरीफाई होता है सत्यापित करना, with the, with the official website of the N M C, जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है एनएमसी, उससे वेरीफाई किया गया, सत्यापित किया गया, एंड रिस्पेक्टिव एसएमसीज और respective SMCs. Such fraudulent, fraudulent, fraudulent का मतलब है धोखाधड़ी, such fraudulent and fake registration और नकली जो रजिस्ट्रेशन है बाय नॉन क्वालिफाइड पर्सन, जो नॉन क्वालिफाइड व्यक्ति हैं उनके द्वारा, will be detrimental, will be detrimental. Detrimental का ये दोस्तों एक एडजेक्टिव है, आप इसको नोट कर सकते हैं, इसका मतलब है हानिकारक। uh, क्या मतलब हुआ इस लाइन का कि will be detrimental, हानिकारक होगा टू द हेल्थ, हेल्थ के लिए, एंड वेलबींग, और मतलब वेलबींग मतलब किसी व्यक्ति की वेलबींग का मतलब होता है uh, कुशल क्षेम ऑफ सिटीजन, सिटीजन मतलब नागरिकों की। It has inter state ramification, दोस्तों ये जो वर्ड है आप इसे नोट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा वर्ड है। इंटर स्टेट रेमिफिकेशन का मतलब होता है अंतर्राज्यीय प्रभाव। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, इट हैज़, इसके हैं अंतर्राज्यीय प्रभाव।
In health sector, health sector मतलब स्वास्थ्य के क्षेत्र में, सेक्टर मतलब होता है क्षेत्र। आगे देखिए, it also involves many states, it also मतलब ऑल्सो का मतलब भी होता है, इट ऑल्सो इन्वॉल्व्स मतलब इसमें शामिल हैं मैनी स्टेट्स मतलब कई राज्य। आगे देखिए दोस्तों, it so involves many states, spread, spread मतलब फैला हुआ, across the country, across the country मतलब पूरी, uh, पूरी कंट्री में, पूरे देश में। आगे देखिए, it is requested, it is requested मतलब इस चीज़ की रिक्वेस्ट की जाती है, इस चीज़ की, इस चीज़ की गुजारिश की जाती है। It is requested to investigate, investigate मतलब जांच की जानी, इट इज़ रिक्वेस्टेड ऐसी रिक्वेस्ट की जाती है to investigate, investigate how these non qualified, इस मतलब कि हाउ दीज ये जो है non qualified person, how these non qualified persons managed, उन्होंने कैसे मैनेज किया to get registration in India, उन्होंने कैसे मैनेज किया इंडिया में रजिस्ट्रेशन लेने प्राप्त करने का। आगे देखिए, रीड्स द मिनिस्ट्री लेटर, मतलब जो ये मिनिस्ट्री का लेटर है वो इस चीज़ को रीड करता है। The C B I, to the C B I, जो उसका लेटर था मिनिस्ट्री का सीबीआई को, वो लेटर इस चीज़ को रीड करता है। आगे देखिए दोस्तों, the national board of examination, जो नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन है इन मेडिकल साइंसेस, जिसे शॉर्ट में क्या क्या कहा गया, N B E M S, has been interested. दोस्तों ये जो वर्ड है, सबसे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब हैज़ बीन और हैव बीन के बाद थर्ड फॉर्म का प्रयोग होगा तो वो पैसिव वॉइस होगा, और दूसरा ये एक प्रेजेंट परफेक्ट का टेंस है, मतलब प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव वॉइस का टेंस है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, has been interested, N B M S has been interested, उसे सौंपा गया है विद द रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब जिम्मेदारी सौंपी गई है, रिस्पॉन्सिबिलिटी टू कंडक्ट, आयोजित करने की, the screening test, screening test की, for the foreign medical graduate, किसके लिए, फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट, जिन्होंने मतलब विदेश से, जो विदेश के मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं। आगे देखिए, पजेसिंग आप प्राइमरी मेडिकल क्वालिफिकेशन, जो पजेस करते हैं मतलब जिनके पास है आप प्राइमरी मतलब प्रारंभिक medical qualification, medical qualification awarded by मतलब जिन्हें अवार्डेड मतलब जिनके द्वारा दी गई है, बाय एनी मेडिकल इंस्टीट्यूशन, किसी भी आ, मतलब मेडिकल संस्थान के द्वारा, आउटसाइड इंडिया, इंडिया के बाहर। आगे देखिए दोस्तों, इट इज़ सस्पेक्टेड मतलब क्या हुआ, इस इस चीज़ का शक किया जाता है, इस चीज़ का संदेह किया जाता है दैट की एन ऑर्गेनाइज्ड, ऑर्गेनाइज का मतलब संगठित, an organised racket was at play, मतलब ये एक organised racket was at play मतलब इसके पीछे की ऑर्गेनाइज्ड रैकेट था, थ्रू जिसके द्वारा, थ्रू विच जिसके द्वारा द कैंडिडेट, जो कैंडिडेट्स हैं मतलब उम्मीदवार हैं, मैनेज टू रजिस्टर देम, जिसके द्वारा उन्होंने मैनेज किया टू रजिस्टर देमसेल्फ, अपने आप को रजिस्टर करना, with the state medical council, state medical council से, बाय पेइंग अ ब्राइब, पेइंग का मतलब होता है कीमत अदा करना, किसी चीज़ को पैसे देना, बाय पेइंग दे, पैसे देकर, अ ब्राइब मतलब बाय पेइंग ए ब्राइब, इसका मतलब हुआ कि रिश्वत देकर, by paying a bribe amount.
आगे देखिए, the role of a few officials, officials होता है अधिकारी, और इसका मतलब क्या हुआ, the role of few officials मतलब आ, कुछ अधिकारियों की भूमिका इन these councils, in councils में is being investigated, is being investigated मतलब उसकी जांच की जा रही है, इन्वेस्टिगेट किया जा रहा है। दोस्तों ये भी पैसिव वॉइस है, जब आप इज बीइंग के बाद, इज एम आर बीइंग के बाद फोर्थ फॉर्म आई, यहाँ पर फोर्थ थर्ड फॉर्म आएगी, वो पैसिव वॉइस होता है और ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का पैसिव वॉइस है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ, the role of few officials मतलब कुछ अधिकारियों का भूमिका इन these councils, in councils में इज बीइंग इन्वेस्टिगेटेड की जांच की जा रही है। अ सोर्स सेड, एक स्रोत ने कहा, द एजेंसी, जो एजेंसी है, इज इन द प्रोसेस, वो इस प्रोसेस में है, ऑफ रिकॉर्डिंग, रिकॉर्ड करने के, द स्टेटमेंट, स्टेटमेंट्स मतलब होता है आ, किसी तरह की गवाही, the statement of these 73 candidates, इन तिहत्तर कैंडिडेट्स की। आगे देखिए, टू असर्टेन, असर्टेन तो पता लगाना, हाउ कैसे, दे मैनेज, उन्होंने मैनेज किया, टू गेट देयर रजिस्ट्रेशन, अपना रजिस्ट्रेशन लेने में। आगे देखिए, as of now, as of now दोस्तों इसका ये एक नाउन है जिसका मतलब क्या है, फिलहाल। As of now it is unclear, it is unclear मतलब इस, ये चीज़ क्लियर नहीं है, स्पष्ट नहीं है। If any of the students, क्या कि एनी ऑफ द स्टूडेंट मतलब कोई भी स्टूडेंट्स एयर लिफ्टेड, किसे एयर लिफ्टेड किया गया हो फ्रॉम यूक्रेन, यूक्रेन से, वर ऑन द लिस्ट, कि वो भी लिस्ट में थे। तो दोस्तों ये एक न्यूज़ आर्टिकल था और मैंने कोशिश की आपको यहाँ पर हर वर्ड की मीनिंग बताने की। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ तक सुनने के लिए थैंक यू सो मच। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।